हे दोस्तों, welcome back to the Chatpat toy T V. आज की वीडियो में मैं अनबॉक्स और टेस्ट करने वाला हूं Nerf Alpha Strike four in one pack. तो चलिए दोस्तों इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग और देखते हैं कितनी जबरदस्त है ये वाली गन।
इस toy gun सेट को मैंने खरीदा था फ्लिपकार्ट से। ये रहा फ्लिपकार्ट और इसका प्राइस आप यहाँ पे देख सकते हो नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज। आप भी अगर इसे खरीदना चाहते हो तो लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से जाकर आप इसे बहुत ही आसान तरीके से खरीद भी सकते हो। तो चलिए दोस्तों बिना वक्त वेस्ट किए फटाफट से इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग और करके देखते हैं इन चारों ही गन्स का टेस्ट। देखते हैं कितने पावरफुल है चार गन्स। पहले इसका बॉक्स मैं आपको दिखा देता हूं। बड़ी ही कमाल की पैकिंग की है इन लोगों ने, देख सकते हो यहाँ पे लिखा है नंबर वन ब्लास्टर ब्रांड। हाँ भाई, नर्फ तो सच में नंबर वन ब्लास्टर ब्रांड ही है टॉय गन सीरीज में। यहाँ पे लिखा है इंक्लूड्स ट्वेंटी इंटू इलाइट, यानी कि इस तरह की ट्वेंटी बुलेट्स मिल जाती है हमें इसके अंदर। इस सेट के अंदर आपको जितने भी गन्स दिखेंगे इन सारे गन्स का अपना नाम है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो इस गन का नाम है ऑप्टिक क्यू एस फोर और इस गन का नाम है वैनगार्ड एल आर वन। इनका नाम तो यहाँ पर कुछ नहीं लिखा है, मुझे इनका नाम पता नहीं है गाइस। अगर आपको इन दोनों ही गन्स का नाम पता है तो मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बता देना। तो इन चारों गन्स को मिलाकर एक सेट बनाया है इन लोगों ने। तो इसका प्राइस था नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज। काफी कम प्राइस लगा मुझे, इसीलिए मैंने इसे खरीदा है गाइस। मेरे पास और भी alpha strike के सेट है, वो भी मैं आपको बताऊंगा फिर कोई वीडियो के अंदर। तो इसको पीछे पलटा लेते हैं, देखते हैं यहाँ पर क्या दिया गया है। तो यहाँ पे इसकी सारी प्राइसिंग वगैरह दी गई है। यहाँ पे देख सकते हो इसका प्राइस लिखा है two thousand two hundred ninety nine और ये है मेड इन इंडिया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अभी nerf gun सारी इंडिया में ही बनने लगी है, ये तो बहुत बढ़िया बात है। तो चलिए दोस्तों इसे निकाल लेते हैं बाहर यहाँ से। इन सारे वायर्स को कट कर देते हैं। ये आ चुकी है हमारी वैनगार्ड एल आर वन, बड़ी कमाल की दिख रही है। इससे भी निकाल देते हैं यहाँ से। वाओ, कितनी कॉम्पैक्ट गन है गाइस, आप देख सकते हो। देखते हैं इसके अंदर कितना पावर है, इसे पूरी तरीके से टेस्ट भी करेंगे। वीडियो लास्ट तक जरूर से देखते रहना दोस्तों। इसे भी लगा देते हैं यहाँ पर, इसे खोल लेते हैं। वाओ, मैं फर्स्ट टाइम कोई nerf gun के ऊपर स्कोप देख रहा हूं यार। यहाँ पे देख सकते हो कितना बड़ा स्कोप दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे लिखा है इसका नाम ऑप्टिक क्यू एस फोर। तो इसे भी रख देते हैं यहाँ पर। सारे गन्स को रख लेते हैं करीब में।
अभी मैं आपको एक एक करके सारी गन्स दिखाऊंगा, उसके बाद बाहर जाकर सारी गन्स का टेस्ट भी करेंगे, देखते हैं कितनी पावरफुल है ये सारे गन्स। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ वैनगार्ड एल आर वन, काफी मस्त क्वालिटी है। जैसे कि दोस्तों आप सभी को पता ही होगा nerf gun की क्वालिटी कितनी जबरदस्त होती है। इसका डिजाइन देख सकते हो गाइस, कितना फ्यूचरिस्टिक सा डिजाइन है। यहाँ पर बुलेट स्टोर करने के लिए टेन होल्स भी दिए गए हैं, बड़ी अच्छी बात है ये। इसका ग्रिप देख सकते हो, बहुत ही जबरदस्त है इसका ग्रिप। यहाँ पर इसका नाम लिखा है वैनगार्ड एल आर वन। ये है पीछे वाला स्टैक, बड़ी मस्त ग्रिप है यार इसकी। इसे चला के भी देखते हैं। वाओ, तो यहाँ पे भी देख सकते हो गाइस, यहाँ पर भी हम पांच बुलेट स्टोर कर सकते हैं। वाओ, अरे यार मैं तो भूल ही गया, उसके अंदर हमें बुलेट्स भी मिलते हैं। बुलेट्स को भी निकाल लेते हैं। पहले मैं आपको एक गन्स दिखा देता हूं। तो ये है स्मॉल गन। गन तो काफी पावरफुल लग रही है गाइस, इसकी आवाज से आप सुन सकते हो। वो भाई कमाल है यार। तो ये भी बिल्कुल सेम वाली गन है। तो ये देख लेते हैं अभी हमारी ऑप्टिक क्यू एस फोर। क्या इसमें सच में स्कोप लगा है? लगता तो नहीं मुझे। यहाँ पर तो कुछ ग्लास वगैरह नहीं दिया गया है। यहाँ पर देखते हैं, हाँ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो एक ग्लास तो दिया गया है, पर मुझे नहीं लगता कि गाइस ये जूम इन जूम आउट कर पाएगा सही से, क्योंकि सिर्फ ग्लास यहीं पर ही दिया गया है। स्कोप भी नहीं निकाल सकते हैं हम, इसके ऊपर ये पूरी तरीके से अटैच किया हुआ है। तो इसकी क्वालिटी भी एकदम ऑसम है। तो यहाँ पर हम एक साथ चार बुलेट्स लगा सकते हैं। यहाँ पे इसका ट्रिगर, इसे लोड करके भी देखते हैं। वाह भाई, बड़ी जबरदस्त आवाज आ रही है इसके अंदर से, ऑसम। तो चलिए दोस्तों अभी चलते हैं बाहर, चारों ही गन्स को टेस्ट करके मैं आपको बताता हूं, देखते हैं कितने पावरफुल है चारों ही गन्स।
तो ये रहे गाइस इसके बुलेट्स, मैं आपको बताना भूल गया था। तो इसके अंदर टोटल हमें ट्वेंटी बुलेट्स मिलते हैं इस तरह के। तो चलिए इस गन को लोड कर लेते हैं। अभी यहाँ पर लगाना होता है हमें इस तरह से बुलेट्स, आप देख सकते हो। गाइस आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पर फॉलो नहीं किया तो जल्दी से फॉलो कर लेना, मैं वहां पर भी बड़ी कमाल की वीडियोस डालता रहता हूँ। तो अभी हमारी गन को लोड कर लेते हैं हम। हमें यहाँ पर बुलेट लगाना होता है गाइस, एक एक बुलेट लगाना होता है यार इसके अंदर, देख सकते हो इस तरह से। बहुत टाइम कंज्यूमिंग काम है ये। तो अभी देखते हैं इसकी एमिंग कैसी है। पहले हम शूट करेंगे थानोस के ऊपर।
ओ भाई, गिरते गिरते रह गया यार थानोस। मुझे तो लग रहा है ये गन थानोस को जल्दी से नीचे गिराने वाली है। यार जस्ट मिस हो गया है थानोस। ओ भाई, अभी तो हेडशॉट लगी थी यार, गिर नहीं रहा है ये। तो इसे मैं दूसरी गन से भी मार के बताता हूँ। काफी ज्यादा एक्यूरेट है यार ये गन, और काफी ज्यादा पावर भी है इसके अंदर। ओ भाई, देख सकते हो गाइस, एक बुलेट में इतने सारे कप्स ढेर हो चुके हैं नीचे। एक और बार मैं यहाँ पे सारी बुलेट्स लगा चुका हूँ और एक बार ट्राई करते हैं इस गन को। मुझे तो ये गन काफी मस्त लगी यार। एक और बार थानोस को मार के देखते हैं गिरता है कि नहीं हमारा थानोस। नहीं गिर रहा है गाइस। अभी थोड़ी देर में मैं आपको और तीन गन्स भी ट्राई करके बताने वाला हूं, तो वीडियो लास्ट तक जरूर से देखना। काफी ज्यादा पावरफुल है यार थानोस, सुपर विलन है ये तो। हेडशॉट। तो दूसरी गन्स भी ट्राई करते हैं दोस्तों। चलिए, ये हमारी ऑप्टिक क्यू एस फोर, तो अभी इसे टेस्ट करते हैं। यहाँ पर लगा लेते हैं बुलेट्स, एक साथ हम चार बुलेट्स तक लगा सकते हैं यहाँ पर। ये चार होल्स के अंदर से आप जिसके अंदर बुलेट लगाओगे वही बुलेट फायर होती है गाइस। यहाँ पर आप चार बुलेट्स एक साथ लगाते हो तो पहली बुलेट ये जाएगी, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, सीरीज वाइज जाती है इसके अंदर से। तो लोड कर लेता हूं इसे मैं।
देखते हैं ये गन कितनी पावरफुल है। वाह, काफी पावरफुल लग रही है ये गन। तो अभी थानोस के ऊपर ट्राई करेंगे इस गन को। यार ये गन से भी नहीं गिर रहा है ये बंदा, यार गिरते गिरते रह गया। तो चलिए दोस्तों अभी हमारी दोनों मिनी गन्स को भी टेस्ट करते हैं। इन दोनों मिनी गन्स को एक साथ टेस्ट करते हैं। तो इसके अंदर सिर्फ एक ही बुलेट लगा सकते हैं हम यहाँ पर, इस तरह से इसके अंदर भी लगा लेते हैं, इसे लोड कर लेते हैं, इससे भी लोड कर लेते हैं यहाँ से। इन गन्स को यूज करने के लिए काफी ज्यादा फोर्स लगानी पड़ती है गाइस। इसका ट्रिगर बहुत ज्यादा हार्ड है। ये गन्स छोटी होने के कारण मैं सही से टारगेट पर एम नहीं कर पा रहा हूँ गाइस। अभी थानोस के ऊपर ट्राई करते हैं इन गन्स को, नहीं गिर रहा है।
तो my dear दोस्तों, इन चारों ही गन्स को टेस्ट करने के बाद अभी मैं आपको मेरा ओपिनियन शेयर करने वाला हूं कि आपको ये चीजें बाई करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। यार प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो आपको ये जरूर से बाई करनी चाहिए, क्योंकि नाइन हंड्रेड नाइंटी नाइन रुपीज में चार toy guns मिल रही है आपको, वो भी नर्फ की। वैनगार्ड एल आर वन की क्वालिटी मुझे काफी अच्छी लगी, इसकी एमिंग भी ठीक ठाक सी लगी। पर गाइस ये वाली गन भी हमारे सुपर विलेन यानी थानोस को बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरा पाई है। मुझे तो ये गन काफी अच्छी लगी, इसकी एमिंग और इसकी पावर तो ठीक ठाक सी है, पर इस गन के अंदर आप सिर्फ एक ही बुलेट डालकर यूज कर सकते हो एट ए टाइम। तो ये थोड़ा सा मुझे टाइम कंज्यूमिंग वाला काम लगा, पर यहाँ पर ये चीज बहुत अच्छी लगी कि आप यहाँ पर एक साथ दस बुलेट्स लगाकर रख सकते हो और इन्हें फटाफट से यहाँ से निकालकर यहाँ डालकर यूज कर सकते हो।
तो अभी दूसरी गन के बारे में बात कर लेते हैं। ये है ऑप्टिक क्यू एस फोर। की पावर तो मुझे ठीक ठाक सी लगी, पर एमिंग में ये गन थोड़ी सी गड़बड़ा जाती है क्योंकि यहाँ पर एक साथ चार बुलेट्स दिए जाते हैं। आप कंफ्यूज हो जाते हो गाइस कि एमिंग किस तरह से करना है ये गन यूज करके। इस गन की भी क्वालिटी मुझे एकदम अच्छी लगी, पर ये गन एमिंग के मामले में मार खा जाती है। तो अभी इन दो छोटे मिनी गन्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो इन गन्स में भी थोड़ी सी दिक्कत है, मैं आपको बताता हूँ। काफी ज्यादा बार ऐसा हो जाता है कि गाइस आप इसे लोड करते हो इस तरह से, ये गन सही से लोड नहीं हो पाती। आप देख सकते हो यहाँ पर ये लॉक नहीं कर पा रही है प्रॉपरली ट्रिगर को। आपको इसे काफी ज्यादा फोर्स लगाकर खींचना होता है इस तरह से, तब जाकर ये गन चल पाती है। इस गन की ना तो एमिंग सही से है ना तो पावर, क्योंकि ये बहुत ही छोटी सी गन है यार, जितनी जान होगी उतना ही काम करेगी ये गन। तो गाइस मुझे ओवरऑल ये पूरा सेट मिलाकर बड़ा ही कमाल का लगा यार, सिर्फ नाइन हंड्रेड नाइंटी नाइन रुपीस में। इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाकर आप इन सारी गन्स का सेट खरीद सकते हो। तो चलिए दोस्तों अभी हम दे देते हैं शाउट आउट। कल मैंने मैजिक फिंगर्स की वीडियो डाली थी, वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखी तो जाकर देख सकते हो गाइस, बड़ी ही मैजिकल फिंगर्स थी। तो यहाँ पे सबसे पहला नाम आ जाता है नीलांशु पालित, पारस सोनकर, असद आलम, तशरीक, प्रारूप वानखेड़े, सोनक घोषाल, देवांग तिवारी, शशांक कौशिक, तपोव्रता दत्ता, आदित्य चेतन शर्मा, मान भवन, निखिल, अशकान, कीर्तिमान, औशिक मित्रा। Thank you दोस्तों इतने अच्छे कमेंट्स करने के लिए। अगर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजिए लाइक, नीचे कर दीजिए कमेंट, कमेंट करने के बाद आपका नाम भी जरूर से टाइप कर देना दोस्तों, ताकि मैं आपको ही शाउट आउट दे सकूं। नेक्स्ट वाली वीडियो में भी मैं पंद्रह लोगों का नाम सेलेक्ट करूंगा, यहाँ पर जो भी अच्छे से कमेंट करेंगे और इस वाली वीडियो को लाइक करेंगे। तो आज की वीडियो यहीं पे होती है खत्म, मिलता हूं आपसे मैं नेक्स्ट वाली वीडियो में और कुछ धमाकेदार टॉयज के साथ। तब तक के लिए बाय दोस्तों।